राशि चक्र में वृश्चिक राशि आठवें नंबर की राशि आती है। शनि महाराज 17 जनवरी 2023 को कुंभ अर्थात ग्यारहवीं राशि में गोचर प्रारंभ करेंगे। स्वाभाविक है कि वृश्चिक राशि से चौथी राशि कुंभ राशि होने के कारण वृश्चिक राशि वालों के चौथे भाव में ये शनि महाराज होंगे। तो ऐसी स्थिति में उनके लिए Dhaiyya प्रारंभ हो जाएगी। शनि महाराज की Dhaiyya प्रारंभ हो जाएगी। इसलिए 17 जनवरी 2023 से वृश्चिक राशि वाले जातकों को शनि महाराज के बुरे प्रभावों से बचने के लिए बहुत कुछ करना होगा। अब ये बहुत कुछ क्या करना होगा वो मैं आपको जानकारी दे देता हूँ कि किसी भी अच्छे शनिवार से आप पीपल की पूजा सूर्य उदय होने के बाद जल सींचने से प्रारंभ करें, नौ परिक्रमा लगाए, प्रत्येक परिक्रमा में ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोले। साथ ही साथ प्रत्येक शनिवार को सूर्यास्त के ठीक पहले सरसों के तेल का दीपक लगाए और वही नौ परिक्रमा लगाएं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जप करते हुए। दूसरा उपाय है कि आप हनुमान चालीसा का नियमित पाठ करें। तीसरा उपाय है कि मंगलवार और शनिवार को आप सुंदरकांड का पाठ करें। चौथा उपाय है कि आप शनिदेव के मंदिर शनिवार को जाकर तिल्ली का तिल्ली का तेल चढ़ाए। एक और उपाय है कि आप नीम को हर शनिवार को सरसों के तेल का दीपक साय समय लगाएं। यदि आप ये उपाय करते हैं तो ढाई साल में श्री शनि देव आपको किसी भी प्रकार से बुरे बुरे नतीजे, बुरे परिणाम नहीं देगा। लेकिन साथ में ध्यान रखिए, अपने कर्मों को सात्विक रखिए, परोपकार कीजिए, महिलाओं की इज्जत कीजिए, घर में सुख शांति लाने के लिए और अपने पर से बुरे प्रभावों को नष्ट करने के लिए माता पिता का और बड़ों का आशीर्वाद लीजिए। झूठ ना बोले, क्रोध ना करे, क्योंकि आप बखूबी जानते हैं कि शनि देव न्याय के देवता होते हैं और यदि आपने कोई गड़बड़ की तो आपको ढाई साल में अपना अपना न्याय वे उस दंड, उस दंड के रूप में देंगे जो आपने गड़बड़ी करी, उसी के अनुपात में या उससे ज़्यादा अनुपात में दंड स्वरूप देंगे। नतीजा यह होगा कि पारिवारिक सुख शांति समाप्त हो सकती है, व्यापार बिगड़ सकते हैं, नौकरी पैसे में दिक्कतें आ सकती है, घर की सुख शांति खत्म हो सकती है। इन सबसे बचने के लिए जो मैंने आपको अभी उपाय बताए हैं, आप उन उपायों को निश्चित रूप से करें और शनि की ढाई साल को आप स्वीकार करें और शनि देवता की का आशीर्वाद प्राप्त करने की कोशिश करें। जय श्री कृष्णा।